आइए प्रार्थना करते हैं और प्रभु के वचन में जाएंगे। प्रभु जी धन्यवाद देते हैं इस सुनहरी दोपहर के लिए और ख़ासतौर से इस समय के लिए। प्रभु जी हमारे मनों को आपके तरफ केंद्रित रहें प्रभु जी, और कोई भी बंटवारा ना हो दिमाग का, विचार का, कोई डिस्ट्रैक्शन आता है तो प्रभु जी उसको हटाएं। प्रभु जी आज के वचन से जो हम सीखते हैं रिश्तों के बारे में, आज के वचन से हम सीखते हैं प्रार्थना करना और आपसे कैसे गिड़गिड़ा के प्रार्थना करना और कैसे छोड़ना नहीं प्रभु जी, हम उसके बारे में सिर्फ जाने ना प्रभु जी, करने वाले बने और करने वाले के साथ साथ एक उमंग के साथ करें, ना कि एक बार बार रिलीजियस चैंट्स की तरह। प्रभु जी मैं ये प्रार्थना करता हूँ कि आज के वचन से हम लोग बदले हुए जाएं। प्रभु जी मैं इस कलीसिया के लिए प्रार्थना करता हूँ, इस कलीसिया के प्रभु जी आपका अभिषेक बना रहे मालिक, और पवित्र आत्मा की जो उपस्थिति अभी है वो हम सेंसिटिव हो सकें, उससे संवेदनशील हो सकें। ये सारी प्रार्थनाएं प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। एक आज से लगभग 11 साल पहले एक एक्सीडेंट हुआ था हेलीकॉप्टर का। मेरे दोस्त था उसमें, वो और उनके को पायलट थे, और वो लोग वापस सियाचिन से लौट रहे थे और बर्फीला स्थान था, वहीं पर एक्सीडेंट हो गया, वो गिर गए और उसमें से एक शहीद मानते हैं हम उनको, शहीद हुए थे और एक काफ़ी मतलब चोट लगी हुई थी मेरे मित्र को, तो वो काफ़ी घायल अवस्था में थे। और गिरते समय उन्होंने एक कोड प्रेस कर दिया था जो हेल्प के लिए मांग जाती है, तो वो उन्हें पता भी नहीं था कि वो हेल्प के लिए मांग पुकार गई है कि नहीं, मगर अब उन्होंने जो करना था वो करके वो बर्फ़ में आ गए, मतलब गिर गए। और शाम का समय था, क्योंकि अब और कोई फ्लाइंग हो नहीं सकती थी, तो अब उन्हें वेट करना था और वाकई में पता तो चल ही जाता बेस पे कि वो वापस नहीं आए तो उसकी आ, आ, उनकी सर्च पार्टी तो जाती, मगर रात हो रही थी तो अब पता नहीं वो आ भी पाएंगे कि नहीं आएंगे, अगले दिन का वेट करेंगे। और दोनों जब पड़े हुए थे, जो जब तक दूसरे वाले वो आ, मतलब क्षतिग्रस्त नहीं हुए थे, तो जब दोनों ही एक दूसरे को देख रहे थे तो अपनी टूटी हुई और घायल अवस्था में भी एक दूसरे की मदद करने की कोशिश कर रहे थे। मगर आप देखिएगा कि उस अवस्था में भी पूरा काम नहीं कर पा रहे थे वो। आ, उसने एक एक जन एक दूसरे की तरफ हाथ निकालता था ताकि वो उसको बैठा सकें, वो देखते थे कि उनका हाथ टूटा हुआ है। दूसरा कुछ बोलने की कोशिश करता था, बोल नहीं पाता था, तो इशारों से बात कर पा रहे थे। तो जिस भी अवस्था में थे वो अवस्था, वो उनका स्तर उस हिसाब का नहीं था कि एक दूसरे की मदद कर सकें खुल के।
थोड़ी देर बाद एक बड़ी सुंदर ध्वनि उनको सुनाई देती है एक हेलीकॉप्टर के आने की, और वो समझ जाते हैं कि बचाव आ रहा है। और वो आता है हेलीकॉप्टर, एक को उठाता है, फिर दूसरे को उठाता है और वापस ले जाता है। आप इसमें देखिएगा कि जो घायल अवस्था में थे वो एक दूसरे की मदद बिल्कुल नहीं कर सकते थे, और जब एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते थे तो उस हिसाब से, उस स्तर से वो जी रहे थे उस समय कि थोड़ा बहुत एक दूसरे को मदद करें, और वो थोड़ी देर के लिए स्थायी था। मगर जब मदद आती है, पूर्णता से मदद आती है और पूर्णता से उस सिचुएशन से, स्थिति से उठाकर उनको बचाव की तरफ ले जाते हैं, हॉस्पिटल ले जाते हैं, जिसमें आज वो पूरी सेवा में आ चुके हैं। वो पैरालाइज रहे दस साल तक, उसके बाद अब वो काफ़ी चलने फिरने योग्य हो चुके हैं। ये कहानी मैंने इसलिए आपको बताई, कहानी नहीं, ये सच्ची घटना मैंने इसलिए बताई आपको कि ये ज़िंदगी भी हमारी इसी हिसाब से है। उत्पत्ति तीन में एक दुर्घटना हुई थी इस प्रभु की रचना में, और उस दुर्घटना के बाद मैं और आप उन्हीं भाइयों की, उन्हीं सैनिकों की तरह थे कि हम लोग टूटी अवस्था में जी रहे हैं, घायल अवस्था में जी रहे हैं, और जो भी हम प्रयास करते हैं उस घायल अवस्था से निकलने के लिए वो काफी नहीं होता है। उससे हम घायल अवस्था से उभर के नहीं आ पाते हैं। करते हैं, थोड़ी देर के लिए स्थायी रहता है और उसके बाद खत्म, थोड़ी देर के लिए स्थायी रहता है, खत्म। और हम इंतजार करते हैं कि हमें कोई बचाए, हमारे स्तर से दूसरे स्तर तक लेके जाए, इस लेवल से नेक्स्ट लेवल तक लेके आए, हमारे स्टैंडर्ड के टूटे हुए स्टैंडर्ड से अपने स्टैंडर्ड तक लेके जाए, हमारी सिचुएशन को बदलाव कर दे, हमारी सिचुएशन को टोटल बदल दे। और उसका हम लोग ध्यान करते हैं, उसका वेट करते हैं, और वो बदलाव आ चुका है हमारे और आपके लिए प्रभु यीशु मसीह के द्वारा। और आज का वचन वही है, प्रभु यीशु मसीह के पहाड़ी उपदेशों में आज हम सीखेंगे रिश्तों को हम कैसे निभाते हैं और क्या सही तरीका होता है रिश्ता निभाने का। हम लोग रिश्ते निभाते हैं अपनी टूटी अवस्था में एक दूसरे से बात करके और एक दूसरे को जज करके अपनी हिसाब से, अपनी टूटी हुई समझ से, अपनी टूटी हुई एक्सपीरियंसेस से। और जब उस हिसाब से हम रिश्ते चलाते हैं तो रिश्ते भी टूटते ही रहते हैं। मगर प्रभु की नज़र से अगर हम रिश्ता चलाएं, प्रभु की नज़र से वो रिश्ते को हम चलाएं और उसमें माफ़ी भी है, प्यार भी है और लंबे अवसर तक की साथ देने की गवाही भी है, अगर उस हिसाब से चलें तो वो रिश्ता बिल्कुल अलग हो जाता है। आइए हम वचन में चलते हैं, प्रभु क्या वचन में बताते हैं हमें रिश्तों के बारे में। मत्ती सात एक से बारह तक देखेंगे आज। प्रभु का वचन बोलता है, दोष मत लगाओ कि तुम पर भी दोष ना लगाया जाए। ये अंग्रेजी में जज है कि डोंट जज अदरवाइज you will be जज। इसमें दोष का मतलब यह है कि आप किसी पर जो आप कंडेम कर रहे हैं या किसी को निंदा कर रहे हैं या पहचान रहे हैं कि हाँ तुम इस हिसाब के हो, तुम उस हिसाब से हो, उसके बारे में ये प्रभु का वचन बोल रहा है, उस हिसाब से मत चलो।
मगर आप कहेंगे कि ये तो न्याय वाली बात कर रहे हैं कि आप न्याय मत करो, बहुत अच्छी बात है, हम हमें न्याय नहीं करना चाहिए किसी का, प्रभु न्याय ही है। मगर उनका क्या कि जो न्यायाधीश हैं या उनका क्या जो आप जॉब में हैं जिन पे आपको आपके एम्प्लॉयज़ का अप्रेजल देखना पड़ता है, और उनका क्या माँ बाप का, बच्चों को भी तो आपको परखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा क्या बोल रहे हैं क्या नहीं बोल रहे हैं। नहीं तो अगर हम सभी न्याय करना बंद कर दें तो दुनिया अपने हिसाब से चलेगी। वा, वा, इसमें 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 एक चीज जो नहीं है वो ये है कि हम वास्तविक आत्मनिरीक्षण मतलब इंट्रोस्पेक्शन, अपनी समझदारी या अपनी अपना अपने विचार, अपने बारे में सोच विचार करना, उसको प्रभु के नजरिया से देखें। तो वास्तविक आत्मनिरीक्षण जो है वो हम प्रभु के हिसाब से करें। और उसमें एक बड़ी भूल ये हो जाती है कि हम एक न्यायिक पाखंड में उतर जाते हैं, मतलब हम जजमेंटल हो जाते हैं और हिपोक्रेट बन जाते हैं। अगर हम प्रभु के हिसाब से नहीं सोच रहे हैं तो हम जजमेंटल बनते जाएंगे और हिपोक्रेट बन जाएंगे, बिल्कुल पाखंडी से बन जाएंगे। हम हम लोग एक दूसरे को हर चीज को बड़ी क्रिटिकली देखेंगे, ये तो ऐसा बोलता है, ये वैसा बोलता है, और उसके बाद एक तरीके से हम विजिलांटे वाले ग्रुप बन जाएंगे। जो आपने देखा होगा व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए हैं या सोशल मीडिया में एक दस पंद्रह लोग एक के पीछे लगे हैं तो लगे हुए हैं, उसका मतलब ही नहीं है, मतलब सही है गलत है उसके बारे में कोई नहीं सोच रहा है, भाई इसको डाउन करना है तो वो करना है। एक एक वो वाली आ, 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 मतलब एक्सट्रीम है कि हम उस साइड चले जाते हैं। एक दूसरा एक्सट्रीम है कि हम न्याय ना करें तो हम कुछ भी नहीं बोलेंगे, जो करना है करते रहो, जैसा करना है करते रहो। भोलेपन में मात खा जाते हैं हम, इतने भोले बन जाते हैं कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है, चलो आप कर रहे हो कर रहे हो, हम आंख बंद कर लेंगे, हम आंख मीच लेंगे। उससे क्या होता है, नुकसान ऐसा होता है कि हम कन्फ्रंट नहीं करना चाहते हैं, कन्फ्रंट नहीं करना चाहते तो हमारा अस्तित्व ही बिना रीढ़ का हो जाता है, स्पाइनलेस बोल जाते हैं हम कभी कभार। हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को बोलते हैं स्पाइनलेस, ये कहते हैं यार तुम ये तो बात ही पलट ली, ये हो गया वो हो गया। ये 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 प्रभु का वचन बता रहा है कि हमारी वास्तविकताएं जो हमारी रिलेशनशिप में है उसको खोल के दिखा रहा है प्रभु। प्रभु बता रहा है कि हम लोगों को प्रभु के हिसाब से इस दुनिया में चलना है, प्रभु के विचार से दुनिया में चलना है, ना कि अपनी सोच समझ से, ना कि टूटी हुई सोच समझ से या टूटे हुए स्तर की अवस्था में। क्योंकि अगर टूटे हुए स्तर की अवस्था में देखेंगे तो मैं भी घायल हूं, मेरे जो परिवारजन है वो भी घायल हैं, और उस घायल अवस्था में हम एक दूसरे की क्या मदद करेंगे। हमें चाहिए प्रभु का इंटरजेक्शन, प्रभु प्रभु हमें इस जिंदगी में चाहिए, और वो बदलाव के लिए आज हम प्रभु के वचन से जानेंगे, प्रभु से मांग करेंगे। तो प्रभु बेसिकली कह रहा है कि तुम प्रभु प्रभु मत खेलो, don't play God in your life, मुझे वो काम करने दो। आगे देखते हैं दूसरे वर्स में लिखा है, क्योंकि जिस प्रकार तुम दोष लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोष लगाएगा। जैसे तुम जज करोगे उसी हिसाब से तुम्हें भी जज किया जाएगा, और जिस नाप से, जिस मेजर से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी मेजर किया जाएगा, उसी तरीके से तुम्हें भी नापा जाएगा। यहाँ पे प्रभु प्रभु का जो वचन है, वहां पे फरीसी थे, स्क्राइब्स थे, उनके लिए था, और उनको प्रभु बोल रहे थे कि तुम तो प्रभु के वचन को धारण करने वाले हो, तुम प्रभु के वचन को बोलने वाले हो, और तुमने उसके चारों तरफ ऐसे अपने अपने छोटे छोटे कानून लगा रखे हैं कि जब प्रभु का वचन तुम बोलते हो तो ऐसा लगता ही नहीं है कि मेरी तरफ से वचन है, ऐसा लगता है कि तुम्हारे विचार करे हुए वचन दे रहे हैं। और जब तुम तुम्हारे विचार करे हुए वचन से लोग अगर जिएंगे तो वो इंसान के स्तर के वचन, इंसान के स्तर के नियम, इंसान के स्तर के कायदे कानून के हिसाब से जिएंगे, और जो कि सही नहीं है। तो इसलिए प्रभु कहते हैं कि तुमने अगर अपना स्तर गिरा तक मेरे वचन को लेकर आए हो तो मैं अपने उसी स्तर से तुम्हें भी तोलूंगा और तुम कम पाए जाओगे उसमें। तो इसलिए ये वचन मेरे और आपके लिए ऊपर भी लागू करता है कि क्या पता मैं अपने वाइफ को या अपने हस्बैंड को या अपने बच्चों को, अपने माता पिता को, भाई बहनों को, वर्क पे अपने कोलीग्स को और दुनिया के दुनिया में जितने भी लोग हैं, क्या अपनी नजर से देखता हूं कि प्रभु की नजर से देखता हूं? और अगर अपनी नजर से देखता हूं तो वाकई में हमेशा मैं कमी पाऊंगा। आजकल मोटिवेशनल टॉक्स और इतनी सारी कोचेस और लाइफ कोचेस आ गए हैं मार्केट में, और वो सारी चीजें सिखाते हैं, अच्छी चीजें सिखाते हैं, मगर उन अच्छी चीजों का केंद्र कहां पे होता है? आप में, स्वयं में। कहते हैं कि स्वयं को देखो, स्वयं में कॉन्फिडेंस रखो, स्वयं के लिए तुम काम करो, और यहां पर उस हिसाब से अगर तुम काम करोगे तो तुम सफलता जरूर पाओगे, जरूर पाएंगे सफलता। मगर किस स्तर की सफलता? दुनिया की स्तर की सफलता, अपनी टूटी हुई अवस्था की स्तर की सफलता। यहां पे प्रभु बात कर रहा है प्रभुता की स्तर की सफलता, और उस बदलाव के लिए प्रभु कह रहा है कि यह वचन आज का तुम्हें पढ़ना और जानना जरूरी है। अगर हम दूसरों के सामने अपने आप को उठाते हैं तो एक तरीके से दूसरों के लिए बोल रहे हैं कि तुम गिरी हुई अवस्था में हुए हो। तो यह जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम किस स्तर की बात कर रहे हैं। आगे प्रभु उसका उदाहरण देते हैं, वहां पर तीसरे वर्ष से कहते हैं, तू क्यों अपने भाई की आंख के तिनकों को देखता है? ये हमने सब वर्ष जानते हैं और इसी को बार बार कोट करते हैं। हम किसी को जज करते हैं तो इसी वर्ष को बार बार कोट करते हैं। उसमें लिखा है, तू क्यों अपने भाई की आंख के तिनकों को देखता है और अपनी आंख का लट्टा तुझे नहीं सूझता?
और जब तेरी ही आंख में लट्टा है तो तू अपने भाई से क्यों कर कह, कह सकता है कि मैं तेरे आंख से तिनका निकाल दूंगा। हे कपटी, प्रभु भी कम नहीं है, प्रभु बिल्कुल ढंग से बताता है कि जिसका जहां पर लेवल है, जिसकी जो प्लेस है वहीं पे बोल देता है, प्यार से बोल देते हैं, हे, हे बच्चों वो नहीं, एक कपटी पहले अपनी आंख में से लट्ठा निकाल ले, तब तू अपने भाई की आंख का तिनका भली भांति देखकर निकाल सकेगा। यहां पे प्रभु बोल रहा है कि जो निंदा कर रहा है उसका पाप जिसको निंदा कर रहा है से ज्यादा बढ़कर है। हम ये कह सकते हैं कि यार जिसके आंख में लट्ठा है तो उसका पाप बहुत ज्यादा बड़ा है, तो सोचने वाली बात है जिसका ज्यादा घिनौना पाप है तो वो बार बार चिल्ला चिल्ला के भी आएगा तुम ऐसे हो तुम वैसे हो, वो अपने पाप को छुपाएगा, अपने आप को छुपाएगा। तो इसका मतलब ये वाली बात नहीं है, इसका मतलब ये है कि तुम अपने आप को प्रभु के स्टैंडर्ड से जांचो, और जब प्रभु के स्टैंडर्ड से जांचोगे तो तुम देखोगे कि तुम्हारा जो स्टैंडर्ड है सही नहीं है। अपनी माफी मांगो, अंगीकार करके प्रभु के सामने अपने आप को पेश करो, और तब जाकर अपने भाई के आंखों का इलाज करना। पहले अपने आई टेस्ट करा के अपनी आंख का इलाज कराओ, अपने दिल का इलाज कराओ, अपनी लाइफ का इलाज कराओ प्रभु के सामने आके, और जब ये हो जाए तब जाओ दूसरे की लाइफ में बोलने के लिए। इसमें एक, एक, एक ये चीज कर सकते हैं हम लोग, हम ये कह सकते हैं कि हम आपकी तरफ नहीं देखेंगे, आप मेरी तरफ मत देखना, हम आपकी बुराई नहीं करेंगे, आप हमारी बुराई मत करना। ये डिनाइल होता है। इसको कहते हैं कि हम उस हिसाब से चुपचाप अपना रास्ता नाप लो, तुम अपना रास्ता नाप लो। मगर प्रभु यहां पे वो नहीं बोल रहा है। देखिए प्रभु के वचन में आप अगर वचन खोल के देखें, कहें कि जब तुम्हारे आंख का इलाज हो जाए तब तू अपने भाई की आंख का तिनका भली भांति देखकर निकाल सकेगा। इसका मतलब प्रभु उपेक्षा रखता है, एक्सपेक्ट करता है कि आप आगे बढ़कर ये काम करें, आप टेल क्लियर एटीट्यूड से जिंदगी ना जिएं या अपने आप को बचाने की जिंदगी ना जिएं। आपको नमक और ज्योति करके भेजा गया है, तो नमक और ज्योति तो खर्च होगा। ज्योति तो आ, सारी जो लाइट्स एक साथ लगी हैं, वहां क्या फायदा? लाइट्स वहां पे भी लगनी है जहां पे अंधकार है। एक ही एक ही रो में एक ही लाइन से आ, सारे चर्चेस हैं, सारे लोग साथ बैठे, तो एक ही दूसरे को गर्मी दे रहे हैं, एक ही दूसरे को लाइट फेंक रहे हैं। ज्योति तो वहां पे भी चाहिए जहां पे अंधकार है। प्रभु का वचन बोल रहा है कि तुम टेल क्लियर एटीट्यूड से कब तक ईसाई बन के जियोगे और अपने आप को बचा के चलोगे, ये ठीक है वो ठीक है, आ, मैं कहीं बुरा ना बन जाऊं, कहीं मैं ये ना हो जाऊं वो। ये प्रभु का वचन ये नहीं बोल रहा है कि आप जाकर लोगों से गलत तरीके से बात करें या अपने अपने आप को पाप में डालें। मगर यहां पे बोल रहा है प्रभु कि जब तुम दुनिया में जाओगे, दुनिया में तुम्हें ए, एक तरीके का तुम्हें वो ऑपोजिशन जरूर मिलेगा, मगर उससे घबराओ मत, उस तरीके से आगे जाओ, मगर मेरे स्तर के। तुम अपने स्तर से जाओगे डर जाओगे, अपने स्तर से जाओगे तो मैनिपुलेट करोगे, अपने स्तर से जाओगे तो कहोगे ठीक है ये सब चलता है वो सब, मेरे स्तर से जाओ। और मेरे स्तर से जाओ, दुनिया के जजमेंटल एटीट्यूड से नहीं, नहीं तो आप सबको कहेंगे ये ऐसा है ये वैसा है, या बिल्कुल टोटल कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं, मेरे स्तर से जाओ। अब आप कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, आगे प्रभु का वचन बताएगा वो कैसे होगा। प्रभु का वचन यूहन्ना दो सात चौबीस में लिखा है, तुम किसी को जज मत करो सिर्फ दिखावे पर, बट सही तरीके से सही मायने से जज करो, मतलब प्रभुता के हिसाब से जज करो। अब प्रभु का जो वचन है वो हम लोग गलत ले सकते हैं कि अच्छा इसका मतलब ये है कि प्रभु चाहता है हमसे कि हम लोगों को जज करें, मगर जज ना भी करें। ये हमारे कंफ्यूजन में बैठेगा। मगर प्रभु ये ये नहीं कह रहा है कि तुम कंफ्यूजन में रहो। प्रभु कहता है मेरा वर्ड बहुत साफ है कि तुम मेरी तरफ केंद्रित रहो, और मेरी तरफ केंद्रित रह के जब जीवन जियोगे तो अपने आप सही गलत तुम्हारी लाइफ में इधर उधर होता जाएगा। जब तुम अपने स्तर से जियोगे तब तुम कंफ्यूजन में जरूर पड़ोगे। ये वाकई में बड़ी गंभीर बात है। एक, एक कहानी है पर्शिया की। वहां पर एक राजा था, उस राजा का नाम कम्बेसिस था। उसने क्या करा, उसने एक दफा एक न्यायाधीश को पकड़ा। न्यायाधीश जो था वो काफी ज्यादा पैसे लेकर गलत गलत न्याय देता था, और उसका जिंदा उसकी चमड़ी उधेड़ दी, और जो उसकी आ, वो खत्म हो गया, वो उसकी जो चमड़ी थी उसको एक चेयर पे लगाया गया, और उसके बाद जितने भी न्यायाधीश आते थे उनको कहा कि आप इस चेयर पे बैठिएगा और न्याय का पालन करेंगे, आप न्याय पास करेंगे, ताकि उनके मन में विचार बना रहे कि एक जन की जान गई हुई है, एक जन की चमड़ी गई हुई है, एक गलत तरीके से न्याय करने का। प्रभु का वही गंभीरता से हमसे कह रहे हैं कि तुम जब इस जीवन को जीते हो मेरे चेले के हिसाब से बड़ी गंभीरता से जियो, बड़ी गंभीरता से सोचो, विचारो। और जब मेरे तरीके से मेरे चेले बनके जब बड़ी गंभीरता से विचारोगे तो तुम अपने आप को पाओगे कि तुम्हारा स्तर यहां पर है और मेरा स्तर यहां पर है। अपने स्तर से अगर जीवन को जियोगे तो हमेशा अपने आप में कमी पाओगे। तो यहां से लेके यहां तक का जो बदलाव है वो मैं तुम्हें दूंगा। आगे और, और भी ज्यादा कठोर वचन होते जाते हैं प्रभु के। छठे वर्ष में कहते हैं, पवित्र वस्त्र वस्तु को कुत्तों को ना दो और अपने मोती सुअरों के आगे मत डालो, ऐसा ना हो कि वो उन्हें पांव तले रौंदे और पलट कर तुम पर ही तुमको ही फाड़ डालें।
ये वैसे वाले कुत्तों की बात नहीं हो रही जो इंस्टाग्राम में बड़े प्यारे से कुत्ते पपी से दिखते हैं, उनकी फोटोज लगा के लाइक और वो दिल उड़ते हैं, वैसी वाली बात नहीं कर रहे हैं। ये वो वाले कुत्तों की बात कर रहे हैं और सुअर की जो बहुत ज्यादा खतरनाक हैं और अपने अपने अलावा किसी के बारे में नहीं सोचते हैं कि सिर्फ मुझे खाना है, मुझे ये चाहिए, मुझे ये दो, मेरे लिए ये, मेरा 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 वाला हिसाब है यहाँ पे। आप देखिए उनको अगर आप आ, आ, कोई अच्छा सा सजी हुई थाली दें और ऐसे ही कुछ रोटी दे दें तो वो दोनों को फाड़ के खा जाएगा। उसको मतलब नहीं है कि बड़ा अच्छी सजी हुई थाली है या ऐसे ही रोटी है, वो जैसे भी है वैसे ही खा लेगा, वो फर्क नहीं करेगा कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। या मोती, मोती के बारे में लिखा है कि आप मोती सुअर के सामने डाल दें तो सुअर मोती सूंघेगा और फिर कहेगा ये तो खाने की चीज है ही नहीं, ये मेरे लिए तो कुछ फायदे की बात ही नहीं है, मैं क्या पहनूंगा इधर उधर, मेरे तो मतलब कि नहीं है, तो आप पे ही चढ़ बैठेगा कि मुझे वो चीज चाहिए जो मेरे लिए चाहिए। ऐसे जिंदगी में आपके और मेरे लोग होंगे जो सिर्फ मेरा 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 करते रहते हैं। कहीं यह भी देखना है कि कहीं मैं और आप तो ऐसे नहीं है जो मेरा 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 करते रहते हैं। और धार्मिक होकर भी चर्च में भी हो सकता है कि मैंने ये बोल दिया वचन, मैंने ऐसे बोला है, मेरे मेरी मैं इतना बोलता हूं क्यों नहीं चलेगा, मैं ऐसा बोलता हूं ऐसा नहीं होगा। और बाहर भी हो सकता है, मेरी जिंदगी में भी ऐसे लोग हो सकते हैं। तो प्रभु उनसे कह रहे हैं, प्रभु हमसे बोल रहे हैं कि आप उस सिचुएशन में, ध्यान से सुनिएगा, ये बड़ा मतलब बड़ा वैसा पॉइंट है जिसके बारे में काउंटर आर्गुमेंट आ सकता है, मैं बताऊंगा कहां से काउंटर आर्गुमेंट आएगा। इस इस सिचुएशन में आप को प्रभु कह रहा है कि तुम इस सिचुएशन में प्रभु मत बनो। पहले भी बोला कि प्रभु तुम्हें नहीं बनना है, इस सिचुएशन में प्रभु मत बनो। जहां तक तुम्हारा दायरा है उनके साथ बैठ के प्रार्थना करने का, उनको सत्य वचन बताने का, उनको सही रास्ता देने का, क्योंकि प्रभु का वचन साफ बोलता है कि जो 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 दोस्त होता है, नीति वचन नौ आठ में, ठट्टा करने वालों को ना डांटो, ऐसा ना हो कि वो तुझसे बैर रखें, बुद्धिमान को डांट, वो तो तुझसे प्रेम रखेगा। इसका मतलब यह है कि एक एक सीमा होती है, उसके बाद आपके वचन कोई फायदा नहीं होगा। और प्रभु कह रहा है वहां से वापस आ जाओ, क्योंकि मैं प्रभु हूं, मैं संभालूंगा सिचुएशन, तुम्हें प्रभु बनने की जरूरत नहीं है, you don't have to play God. और ये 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 वचन में फिर हम काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या है, काउंटर आर्ग्यूमेंट कह सकते हैं, प्रभु आप ही ने तो बोला है कि अपने एनिमीज को, जो शत्रु हैं उनसे प्रेम करो, आप ही ने तो बोला है कि किसी को निन्यानवे को छोड़ के एक ही पीछे जाओ, बिल्कुल नहीं छोड़ना है, कुछ नहीं करना है। सही बात है, प्रभु ने बोला है और छोड़ना भी नहीं है, मगर यहां पे प्रभु साफ तरीके से कहता है कि कुछ काम मैं तुम्हें कहता हूं वहां से हाथ उठा दो और तुम मेरे को दे दो, और यहां पर खुशी खुशी मत दो। आप प्रभु से कहो कि प्रभु मैं यहां तक करता था, अब मैं उपेक्षा रखता हूं कि आप इसको देखिए, मेरे से अब इससे ज्यादा नहीं हो पाता है।
ये सारी सिचुएशंस को अपने स्टैंडर्ड प्रभु ने दिखा दिया कि आपका स्टैंडर्ड यहाँ है, मेरा स्टैंडर्ड ये है। तो इस सब में बदलाव कैसे लाऊं? क्योंकि अभी बात हो रही है रिश्तों के बारे में, तो इसमें मेरे और आपके हस्बैंड वाइफ के रिश्ते हो सकते हैं, बच्चों के रिश्ते हो सकते हैं जो टूटे हुए हों, हस्बैंड वाइफ के रिश्ते। आज वैलेंटाइंस डे है तो आप देखेंगे लड़के लड़की एक दूसरे को बहुत ज़्यादा वो प्रॉमिस करेंगे, साहब मैं ज़िंदगी भर जीऊंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, एसएमएस और ये दुनिया भर का, और वही शादी हो जाएगी और चार पांच साल बाद तो भूल भी जाएंगे क्या वैलेंटाइंस डे होता है, कब एनिवर्सरी होती है। फिर आप कहोगे कि यार इसकी तो शक्ल ही नहीं देख सकता मैं, इसके साथ कैसे जिंदगी बिताऊंगा, ये हो सकता है, वो हो सकता है। कितना बदलाव आ गया। तो इसका मतलब है इंसान का स्तर टूटा हुआ स्तर है। क्योंकि आज मुझे वैलेंटाइंस डे पर लोगों को दिखाने के लिए भी हो गया, भाई वैलेंटाइन है, वो फोटो वोटो दिखा दी, और फिर जब वाकई में शादी की बात आई तो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से मैं पीछे भाग लिया। मगर प्रभु का वचन बोलता है कि मेरा स्तर ऊपर है, तुम्हारा स्तर तो नीचे है। हो सकता है कि आज आप वर्क सिचुएशन में ऐसे हो कि आपने लोगों को धिक्कारा हो, आपने लोगों को अलग नजर से देखा हो, या हो सकता है लोगों ने आपको उस नजर से देखा हो और धिक्कारा हो। प्रभु का वचन में यह भी हो सकता है कि आपने फैमिली में कुछ छोटी सी बात को कड़वाहट से रिलेशनशिप टूट गए हों। चर्चेस में हमारा होता है कि एक ग्रुप बन जाते हैं चर्चेस में कि अच्छा ये थोड़े से कूल टाइप हैं, ये थोड़े से अनकूल हैं, या ये कूल अनकूल मतलब जो भी है, ये इस हिसाब से बोलते हैं, ये इस हिसाब से बोलते हैं, ये इस हिसाब से पहनावा होता है, उस हिसाब से पहनावा होता है, ये ऐसे हैं, अरे ये बड़े विद्वान हैं, ये लोग तो मूर्ख हैं, ऐसे ऐसे करके ग्रुप बन जाते हैं और फिर एक दूसरे को जजमेंट पास करते हैं। फिर गॉसिप होती है लोगों के बारे में, अरे उसने को देखा था वैसा हुआ था, वो वो बंदा कमरे में आया नहीं, उससे पहले ही आपने उसको खत्म कर दिया है दूसरों के सामने। क्या क्या हम लोगों ने जजमेंट पास करे होंगे, बहुत सारे करे होंगे। और यही प्रभु कह रहा है, लट्ठा है तुम्हारे आंख में, उसको निकालो और तब उस योग्य बनोगे जो मैं तुम्हें काम करने को दूंगा। उस योग्य बनोगे कि तुम्हारे रिश्ते सुधरेंगे, जो उस योग्य बनोगे जो तुम्हारे मन में जो विचार है वो पूरे होंगे। अगर आप इस मुकाम पे पहुंच गए हैं आज कि मैं अब आगे नहीं जी पाऊंगा इस सारी चीजों से, ये ओवरवेलमिंग है चीजें, रिश्ते खराब हो रहे हैं, ये ये हर चीज में डिस्ट्रैक्शन हो जाता है, आ, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती है, फाइनेंसेस के बारे में भी मुझे नहीं पता चल रहा है, और उससे लेकर मैं गुस्सा घर वालों पे निकालता हूं, उससे लेकर मैं आ, आने वाला कल जो है मेरा वो मेरे को सही तरीके से दिखता नहीं है।
कंसंट्रेट नहीं कर पाता हूं, मेरे को जो प्लान बनाना है वो प्लान नहीं बना पाता हूं। ये सारी चीजें अगर मेरे साथ हो रही हैं तो प्रभु का वचन जानते हो क्या कहता है? आने वाले वचन में बात करता है। सात सात याद रखना, मत्ती सात सात, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो तुम पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। तीन चीजें हैं, मांगो आस्क, ढूंढो सीक, खटखटाओ मतलब नॉक। मांगो का मतलब है प्रार्थना करते रहो। मांगो मतलब मांगते हैं तो हम प्रभु से प्रार्थना ही तो करते हैं। हाँ, वो बात अलग है कि हमारी प्रार्थनाओं में कभी भी प्रभु के साथ बैठ के सहभागिता नहीं होती है, प्रभु के सामने सिर्फ एक लिस्ट होती है, लिस्ट ये कर दो, ये लिस्ट वो कर दो, ये लिस्ट वो कर दो, मांगो। उसके बाद कहता है कि ढूंढो, मतलब कंसिस्टेंटली मांगते रहो। ये नहीं कि उस दिन प्रेयर करी थी, आज तो भूल गए, अरे छोड़ दो यार, अब रहने दो, वो तो बात भी नहीं होती प्रभु से। आपने तो बात भी नहीं करी प्रभु से, बात स्टार्ट भी नहीं करी प्रभु से। और फिर खटखटाओ मतलब डोंट गिव अप, आप हार मत मानो। प्रभु कह रहा है कंसिस्टेंटली चलते रहो। मगर ये ब्लैंक चेक नहीं है, ये बाइबल वर्स ब्लैंक चेक लेके चलते हैं कि अरे ये हो गया, इसको लगा दिया व्हाट्सएप पे, ये वो करके, अरे अब जो जो होगा प्रभु देंगे, नहीं मांगेंगे तो दूसरा प्रभु पकड़ लेंगे हम, दूसरा जीसस क्राइस्ट ले लेंगे कहीं से, या उसका उस ग्रुप में चले जाएंगे जहां पे ज्यादा जीसस क्राइस्ट की मांगे पूरी होती हैं उस चर्च में। उस चर्च में ज्यादा लोग हैं तो इसका मतलब शायद जीसस क्राइस्ट की मांगे वहां पूरी हो रही, हमारी मांगे पूरी होती हैं, हमारी मांगे पूरे करो नहीं होती यहाँ पे। <laughs> वैसे भी आंदोलन के टाइम चल रहा है। सो नहीं, ये वाली बात नहीं है, प्रभु ब्लैंक चेक नहीं दे रहा है। आ, आप अगर देखें जेम्स चार तीन में कहता है कि तुम मांगते हो मगर अपनी अभिलाषाओं के पूरा करने के लिए मांगते हो, मगर मैं तुम्हें, प्रभु कह रहा है मगर मैं तो चाहता हूं कि तुम एक यूहन्ना पांच चौदह के हिसाब से मांगो, जहां पर है मेरी इच्छा के अनुसार से मांगो और तुम यकीनता वो पाओगे। ये दोनों बाइबल वर्सेस को ध्यान से करिएगा, जेम्स चार तीन और एक पांच, एक यूहन्ना पांच चौदह। आप प्रभु की इच्छा से अनुसार मांगेंगे, अपनी अभिलाषाओं के अनुसार नहीं मांगेंगे तो आपकी हमेशा मांग पूरी होगी। और वही मतलब है, क्योंकि आप अभी अभिलाषा के मारे चल रहे हैं तो अपने स्तर के हिसाब से जी रहे हैं, अपने स्तर की अभिलाषाओं की मांग कर रहे हैं जो कि पूरी नहीं होनी है कभी। टूटी अवस्था में जी रहे हो, टूटे हिसाब से मांगोगे तो क्या पाओगे? और तुम्हें मिलेगा भी तो तुम उसको अप्रिशिएट नहीं करोगे, तुम्हें समझ में भी नहीं आएगा अरे प्रभु ने मुझे दिया था। मगर प्रभु के स्तर से हिसाब से मांगोगे, प्रभु के अनुसार से, प्रभु की इच्छा के अनुसार से मांगोगे तो जो मिलेगा वो तुम्हारे लिए सही है। क्यों? क्यों? क्योंकि प्रभु का कहता, प्रभु का वचन कहता है क्योंकि जो मांगते हो उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा। क्यों? उदाहरण देता है कि मैं तुम्हारा पिता हूं, तुम में ऐसा कौन मनुष्य है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वो उसके पत्थर देगा, वो मछली मांगे तो उसे सौंप सांप देगा। सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों की अच्छी वस्तुओं देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता अपने मांगने वाले को अच्छी वस्तुएं क्यों ना देगा। और लूका ग्यारह तेरह में पवित्र आत्मा का जिक्र किया कि पवित्र आत्मा मिलेगी।
अब मैं एक सवाल करूँगा माओ से, थोड़ा सा इंटरेक्शन का टाइम होगा कि माए मेरे को ये बताएँ कि आपके बच्चों ने आपको रात में डेढ़ दो बजे कभी जगाया कि नहीं जगाया है? नोएल ने जगाया, जोएल ने जगाया है आपको जब छोटा था? कहाँ गया जोएल? कहाँ गया जोएल? बुलाना पड़ेगा। अगर जोएल ने आपको डेढ़ बजे जगाया, आप उठी थी? हाँ दीदी, प्रभु का वचन ये कह रहा है, तुम लोग बुरे होकर अपने बच्चों का ध्यान रख सकते हो, तो मैं तो पवित्र पिता हूँ। तुम इस टूटी हुई अवस्था में, टूटे हुए स्तर में भी अपने बच्चों का ध्यान रख सकते हो, तो मेरी तो बात ही छोड़ दो, मैं तो तुम्हारा हमेशा ध्यान करूँगा। क्योंकि यिर्मयाह उनतीस ग्यारह में एक ऐसा वचन लिखा है जो आप सबने व्हाट्सएप में शेयर करा होगा एक दूसरे के साथ। उसमें लिखा है, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि जो कल्पनाएँ मैं तुम्हारे विषय में करता हूँ उन्हें मैं जानता हूँ, वो हानि की नहीं है, कुशल, कुशल ही की हैं, और अंत में तुम्हारी आशाएँ पूरी करूँगा। ये क्या लिखा है प्रभु ने? The plans I have, मतलब प्लान्स किसके हैं ये? ये कल्पनाएँ किसकी हैं? प्रभु की हैं कि आपकी हैं? अगर प्रभु की कल्पनाएँ हैं तो प्रभु के हिसाब से मांगे, आपकी कल्पना नहीं है। तो आप मांग प्रभु से रहे हैं, कल्पना अपनी दिखा रहे हो। तो यहाँ पर प्रभु का वचन कह रहा है, जब प्रेयर करो तो प्रेयर मेरी इच्छा के हिसाब से करो, ना कि अपनी इच्छा के हिसाब से, क्योंकि कोई उससे बात ही नहीं होनी है। कभी गलती से मैच हो गया तो कहोगे अरे वाह मेरी तो प्रेयर में बहुत ताकत है और ये हमने रात भर जगराते करके निकाल दी लो प्रेयर आज। <laughs> क्या उससे क्या हुआ? तीन रात सो नहीं पाए, सबको जगाया, हुआ प्रभु का ही, मगर अपने चौड़े करके घूम रहे कि साहब मेरी प्रेयर। और कौन बन गया प्रभु? आप बन गए प्रभु। बड़े पहुँचे हुए बाबा हैं, क्रिश्चियन बाबा हैं, इनकी प्रेयरें पूरी होती हैं। ऐसा भी हो रहा है आजकल। नहीं, प्रभु का वचन साफ कह रहा है कि आपका भले करना, आपके कल्याण के बारे में मैं विचार कर रहा हूँ, तो मेरे स्तर से प्रार्थना करो और वो पूरी होगी। और उसका नतीजा कहाँ पे जाकर पूरा होगा? आगे प्रभु का वचन कहता है बारहवें पद में, इस कारण जो तुम, जो कुछ तुम सोचते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करे, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो, क्योंकि व्यवस्था और भविष्यवक्ताओं की शिक्षा यही है। प्रभु का वचन आप ध्यान से सुनिए, क्या कह रहा है कि मनुष्य तुम्हारे साथ करे, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो। हम कभी कदार वैसे बन जाते हैं कि तीन बंदर होते हैं, आँखें बंद, एक कान बंद और मुँह बंद, उस हिसाब से जीवन जिएँगे ऑस्ट्रिच की तरह आ, सर अंदर डाल के रेत में, ताकि मैंने कुछ देखा नहीं, मैंने कुछ जाना नहीं, उसी हिसाब से तुम भी जियो, उसी हिसाब से मैं भी जीऊं। <coughs> तो मैं ना आपसे कुछ लेना देना चाहता हूं, ना मैं आपसे चाहता हूं कि मेरी जिंदगी में देखें। और दिल्ली जैसे शहर में इस हिसाब से बहुत ज्यादा एक कल्चर बन गया, इस हिसाब से जिए। इसका मतलब प्रभु का वचन नहीं बोल रहा कि आप बार बार किसी के घर में जाके देखें या वीडियो कैमरा लगा दें उनका, कहें कि अरे आप में लड़ाई चली, ये नहीं नहीं। प्रभु का वचन यहां पे बोल रहा है जैसे आप चाहते हैं कि आप वो आपसे व्यवहार करें, उस हिसाब का व्यवहार आप पहले दे दो। और यह किसने पहल करी थी? पवित्र पिता ने पहल करी थी, क्योंकि उसने आपको और मेरे को रचा था। और जब रचा था उसके बाद उत्पत्ति तीन हुआ, जहां पर यह क्रैश हो गया, पाप आ गया, और उस वजह से आज मेरा और प्रभु का रिश्ता खत्म हो गया है, क्योंकि मैं अपने स्तर से वो रिश्ता जी रहा हूं, प्रभु के स्तर तक जा ही नहीं पा रहा हूं। और प्रभु का वचन यहाँ पे बोल रहा है कि तुम जब दूसरे से बात करते हो तो अपने हिसाब से सोचते हो, क्योंकि तुम्हारे स्तर पे उतर के वो बात करें, वो होगा नहीं। मगर मैंने वो पहल कर दी थी, मैं चाहता हूं कि तुमसे रिश्ता बनाऊं, और वो रिश्ते के लिए प्रभु यीशु मसीह को पहले भेजा जब तुम पाप में ही थे। रोमियो पांच आठ, उसमें वचन में लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपके लिए क्रूस पर चढ़ाए गए, वो, वो मारे गए जब मैं पाप ही में था। इसका मतलब है मैं अपने पाप के स्तर में जी रहा था, मगर पवित्र पिता ने पहले ही से इंतजाम कर दिया ऊपर का। और इस बदलाव के लिए प्रभु कह रहा है तुम मांगो, ढूंढो और खटखटाओ अपने जीवन में। एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन आएगा आपकी लाइफ में जब आप कहेंगे कि give me this revolution in my life, bring this revolution in my life. हो सकता है आज आप प्रभु से ही रिश्ता तोड़ बैठे हो, तो प्रभु का वचन आप बोल रहा है कि आज वो लट्ठा को अपने हिसाब से निकालना है। प्रभु और आपके बीच में एक रिश्ता दोबारा कायम हो। रिपेंटेंस की जरूरत है, अंगीकार की जरूरत है, तो अंगीकार को करना हो सकता है आपको प्रभु के सामने अंगीकार करें और रिश्ता कायम करें। हो सकता है आज आपका आपका हस्बैंड वाइफ का रिश्ता टूटा हुआ हो, बच्चों के साथ रिश्ता टूटा हुआ हो, तो प्रभु का वचन बोल रहा है कि दोबारा वो रिश्ता कायम करने के लिए मैं तुम्हारे तुमसे कहता हूं कि तुम प्रार्थना करो, तुम खटखटाओ, मैं कैसे सिचुएशंस बदलूंगा देखना। उन्नीस सौ छप्पन की कहानी है। एक मिशनरी ग्रुप था इक्वाडोर में, वो लोग गए इक्वाडोर और प्रभु का वचन देने के लिए, और उन सबको मारा गया, सारे खत्म हो गए। उनमें से एक मिशनरी थे जिनका नाम था नेट सेंट। उसका उस समय छोटा बच्चा था, और कुछ समय बाद क्या होता है कि उस मिशनरी की जो बहन है, वो बहन उन ट्राइब के पास जाती है और उनसे वापस वो रिश्ता कायम करने की कोशिश करती है, मगर उससे ज़्यादा वो प्रार्थना करती है। और उस लड़के को भी साथ में लेके जाती है जो उसका मिशनरी का बच्चा, जिसको जिस मिशनरी को मर्डर करा था, उस लड़के का नाम स्टीव था। और प्रभु का बदलाव उस ट्राइब में, जिस ट्राइब ने उनको ख़त्म करा था, ऐसा आता है कि वो बच्चा जब थोड़ा बड़ा होता है तो उस बच्चे का बपतिस्मा उसी ट्राइब में वो व्यक्ति करता है जिसने उसके बाप को मारा था।
उन लोगों ने उनके साथ वो बर्ताव किया जो वो चाहते थे कि वो लोग उनके साथ करें। प्रभु का वचन, प्रभु के वचन के हिसाब से। आपकी जिंदगी में आज कौन है जिससे आप चाहते हैं कि वो बर्ताव आपसे वैसा करे जैसे आप उनसे करना चाहते हैं? पहल आपको करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आप प्रभु के जन हैं। आपने अपना लट्ठा पहले बाहर निकाल दिया है, आपने अपना अंगीकार प्रभु से, अपना सॉर्टेड प्रभु से रिश्ता बना लिया है, और अब आप तैयार हैं उस लेवल पे जाने के लिए जिस लेवल पे आपने आज तक सोचा भी नहीं था जाने के लिए। और प्रभु का वचन आपको फ्रीडम देता है ऐसे लेवल्स पे जाके रिश्ते बनाने का। और जब प्रभु का वचन आपको जब फ्रीडम देता है ऐसे लेवल्स पे रिश्ते बनाने का, तो अब आप प्रभु के पास जाएंगे तो प्रभु, प्रभु ने कहा तुमने क्या करा जिंदगी में, तो आप क्या बोलेंगे कि मैंने प्रभु किसी से बैर नहीं रखी, ना किसी का बुरा चाहा, मैं अपनी लाइफ जिया, वो अपनी लाइफ जिए। तो प्रभु ने कहा यार ये नमक का बोरा तुमने तुम्हें दिया था, नमक का बोरा वैसा का वैसा लेकर आ गए तुम तो। तुम्हें लाइट के बल्ब्स दिए थे, कोई भी लाइट फ्यूज नहीं हुआ, ना किसी पे पत्थर पड़ा, ना कोई गंदा हुआ, वैसे का वैसा लेकर आ गए। अगर तुम उस जगह मेरे से मांगते कि आपके नमक में नमकीनपन कम हो रहा है तो मैं तुम्हें और प्रोवाइड करता। तुम्हारे लाइट के बल्ब फ्यूज हो रहे हैं, जो मैं जाकर नमक ज्योति बनना है तो मैं तुम्हें और बल्ब देता। तुम मुझ पर विश्वास करके तो देखते, मांगते तो, खटखटाते तो। आज आपकी जिंदगी में अगर ऐसे रिश्ते टूटे हुए हैं तो आज हम का वचन होगा कि हम प्रभु के वचन में प्रार्थना में जाएंगे। और भाई, भाई अनुग्रह से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो एक हमारे लिए एक प्रार्थना गाएं, और जब वो प्रार्थना गाएंगे तब उस समय हम लोग प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु मेरे रिश्ते इनसे टूटे हुए हैं, वो रिश्ता दोबारा कायम करें। मेरा उनके साथ बैर हो चुका है, वो बैर आज तोड़ें। जबकि मैं चाहता हूं, नहीं चाहता हूं अलग बात है, मगर आपका वचन चाहता है और आपके वचन के हिसाब से इस, इस रिश्ते को कायम करें। और आप प्रभु से यह भी मांग कर सकते हैं कि प्रभु मेरी तबीयत सही नहीं रहती है, मेरे फाइनेंसेस सही नहीं रहते हैं, और उस वजह से मैं अपने घर वालों के साथ मेरे रिश्ते टूटे हुए हैं। प्रभु चाहता है सबसे पहले कि आपका रिश्ता प्रभु से कायम हो, और उसके बाद चाहता है कि आपके परिवारजनों से, अपने दोस्तों से, जहां पे काम करते हैं, रिश्ता कायम हो, और उसके बाद बात आगे बढ़े। और ये नेक्स्ट लेवल की बात कर रहे हैं प्रभु। और आज का वचन जो है आपसे साक्षात क्लियरली बात कर रहा है कि क्या आप उस बदलाव के लिए तैयार हैं कि नहीं।
क्योंकि एक प्रभु ने हमें बड़ा अच्छा सा जीवन दिया है, अनमोल जीवन दिया है, जो आज मैं और आप जी रहे हैं। उस जीवन की गवाही को जाने ना दें। उस जीवन के जो मौके आते हैं जहां पर आप रिश्ते बना सकते हैं लोगों से, उसको खोने ना दें, उसको प्रभु के हिसाब से जिएं। तो आज का वचन अगर आप वापस जाएं तो कहें प्रभु ने मेरे से क्या बोला? प्रभु ने आपसे यह बोला कि पहले आप अपना रिश्ता प्रभु से सुधारें और उसके बाद रिश्ता अपने रिश्तेदारों से सुधारें, दोस्तों से सुधारें। पवित्र पिता, कहने के लिए कुछ नहीं है, इससे ज्यादा ना बोल सकते हैं ना पढ़ सकते हैं। बस घुटनों पे आके हम मांगते हैं प्रभु जी कि जो हमारे रिश्ते टूटे हुए हैं, जो मेरी समझ सही नहीं होती है, उस उन जगहों पे मेरे को समझ खोले ताकि मैं रिश्ते जोड़ सकूं। और जहां पे रिश्ते टूटे हैं प्रभु जी, उन रिश्तों को जोड़ दें मालिक। ये सारी प्रार्थनाएं प्रभु यीशु मसीह के नाम में, आमीन।
अनमोल जीवन दियो मलाई यीशु तिमीले आफूलाई रित्याई क्रुसको धारामा रगतको धारामा। अनमोल जीवन दियो मलाई। मेटिदियो मेरो सबै पाप र दोष पिउन दियौ मलाई आत्माको नदीबाट। असीमित तिम्रो उदारताको दियौ प्रशस्त जीवन मलाई। सबै थोक दियौ जीवनको धारामा। स्तुति महिमा गाउँछु जीवन दाताकै। अनमोल जीवन दियौ मलाई। सम्हालिदियो मेरो कमजोर जीवनलाई बाँच्न दियौ मलाई महिमाको आशामा। महिमित तिम्रो मुहारलाई हेर्न दियौ मलाई प्रभु आज। सबै थोक दियौ जीवनको धारामा। स्तुति महिमा गाउँछु जीवन दाताकै। अनमोल जीवन दियौ मलाई। यीशु तिमीले आफूलाई रित्याई क्रुसको धारामा रगतको धारामा।
प्रभु जी धन्यवाद देते हैं इस वचन के लिए, जहाँ पर साफ तरीके से आप कहते हैं कि तुम प्रार्थना में लगे रहो और कंसिस्टेंटली ढूंढते रहो, खटखटाओ, डोंट गिव अप, छोड़ो मत। प्रभु जी आज हमारे मनों में बहुत सारी प्रार्थनाएं हैं इस समय, बहुत सारे विचार हैं, हम प्रार्थना करना भी भूल गए हैं। हमें पहला जो ऑल्टरनेटिव है वो आप लगते ही नहीं हैं। प्रभु जी आज मैं प्रार्थना करता हूं कि मेरा और आपका रिश्ता वाकई में दोबारा कायम हो जाए। टूटे हुए रिश्ते जो हैं मेरे और आपके वो कायम हो जाएं। उसके लिए अगर मेरे को अंगीकार करना है मेरे लट्ठे को निकालने के लिए आंख में से, मालिक वो लट्ठा देखने लगूं मैं, उस लट्ठे का जो पीड़ा है, उस लट्ठे का जो दर्द है मेरे आत्मा में, वो होने लगे प्रभु जी, ताकि मैं आपसे मांग करूं प्रभु जी उसे निकाल दो मालिक। और एक शांति, पवित्रता, एक मीठी सी उमंग का जन्म हो सके मेरे मन में, मेरे आत्मा में। प्रभु जी मैं प्रार्थना करता हूं कि मेरे को आप एक, एक समझ दें, पवित्र आत्मा की उपस्थिति की समझ दें, मेरे को एक समझ दें पवित्र आत्मा के रेल्म में, पवित्र आत्मा के डायरेक्शन में ऑपरेट करने का। और मेरा जो स्तर है नीचे का, उस स्तर से मेरा स्टैंडर्ड बढ़ाएं प्रभु जी, ताकि आपके स्तर पे, पवित्र आत्मा के स्तर पे मैं जीऊं, पवित्र आत्मा के स्तर पे समझने लगूं, पवित्र आत्मा के स्तर पे अपने रिश्तों को कायम करूं और रिश्तों को दोबारा निभाऊं। इस समय काफी सारे लोग होंगे यहां पे मालिक जो चंगाई की उपेक्षा करके आए होंगे। आत्मिक चंगाई, शारीरिक चंगाई भी हो सकती है। काफी सारे लोग आए होंगे टूटे हुए मनों के साथ, टूटे हुए घरों के साथ, और अब जेब में कुछ बचा भी नहीं है। मैं प्रार्थना नहीं करता हूं प्रभु जी इस बात की कि आप सिर्फ पैसा दें या हमें शोहरत दें या हमें नाम दें। मैं प्रार्थना करता हूं आपके इच्छा के अनुसार से कि जो टूटे हुए घर हैं, टूटी हुई जिंदगियां हैं मालिक, आज दोबारा जुड़ें और संवरें मालिक। जो रिश्ते टूटे हुए हैं प्रभु जी, हस्बैंड वाइफ के, उनको जोड़े मालिक। बच्चों के, भाइयों बहनों के रिश्तेदारियों में मालिक, आज उसे जोड़े मालिक। ये सारी प्रार्थनाएं प्रभु यीशु मसीह के नाम में, प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पवित्र पिता का प्रेम, पवित्र आत्मा की उपस्थिति अब से लेके अनंत तक बनी रहे। आमीन। जय मसीह की। धन्यवाद देते हैं आप लोग मिल सके। अनुग्रह भाई धन्यवाद, thank you so much. And ध्यान रखिएगा कि बदलाव के लिए अभी देर नहीं हुई है। ये कोई चर्च सर्विस आप आकर एक शो देखकर, पीवीआर का देखकर घर नहीं जा रहे हैं, या अपने कलीसिया में आए, अपने घर में आए हैं और एक सेलिब्रेशन हुआ है, जैसे पास्टर ने बोला था, सेलिब्रेशन के लिए आए हैं। और फिर अब हम जाएंगे, अपने जिंदगियों को जिएंगे इस विचार के साथ कि बदलाव के लिए देर नहीं है। जहां पे आपको लगता है कि मैं जोर से बोलूं या किसी को नीचा करूं, उससे पहले सोचना नहीं, बदलाव के लिए अभी देर नहीं है, अभी रुक जाता हूं मैं। जय मसीह की। God bless you.